एनालिसिस करके बताने वाला हूँ कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में एनजी के ऊपर क्या करके चलना चाहिए। सबसे पहले यहाँ पे डॉलर इंडेक्स के ऊपर एनालिसिस करूंगा, उसके बाद MCX NG के ऊपर एनालिसिस करके बताने वाला हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट करें, कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की, और डेली बेस के ऊपर आपको इंट्राडे लेवल चाहिए तो आपको टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करना चाहिए। One of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड कराता हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई भी यहाँ पे आपको चार्जेस लगने वाले नहीं है। डेली एनजी के ऊपर आपको एक से लेकर दो लेवल्स एकदम फ्री मिलते हैं। साथ में साथ साथ अदर MCX कमोडिटीज के लेवल्स भी प्रोवाइड कराता हूँ। साथ में साथ साथ मैं सुबह से लेकर सुबह छः बजे से लेकर रात के बारह बजे तक मैं डॉलर्स के भी लेवल्स प्रोवाइड कराता हूँ। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन होने में किसी को कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो लिंक को कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद आपको टेलीग्राम पे जाके पेस्ट कर लीजिए, बिल्कुल आप ज्वाइन हो सकते हो। अगेन आपको कोई भी क्वेरी है तो nine seven nine seven double seven three two one nine इसके ऊपर मुझे व्हाट्सअप कर लीजिए, मेरा टीम आपको जरूर हेल्प करेगा। अभी बात करेंगे सबसे पहले डॉलर इंडेक्स में क्लोजिंग बेस के ऊपर पॉजिटिव सेंटिमेंट पॉजिटिव सेंटिमेंट नजर आ रहे हैं। लगभग लगभग 2.85 डॉलर के आसपास क्लोजिंग हो चुका है। जो गिरावट थी वो 6 डॉलर से नॉन स्टॉप आपको गिरावट देखने को मिल रही है। यहाँ से जो गिरावट का दायरा है, जहां से गिरावट देखने को मिल रही है, अभी तक की जो करेक्शन देखने को मिल रही है, नॉन स्टॉप जो गिरावट देखने को मिल रही है वो 58% के आसपास करेक्शन कंप्लीट हो चुका है। और टॉप की बात करेंगे, जहां से टॉप लगा था वहां से जो करेक्शन देखने को मिल रही है, ऑलमोस्ट यहाँ पे 70% से भी ज़्यादा करेक्शन कंप्लीट एनजी के ऊपर देखने को मिल रही है। पिछले वाला हिस्ट्री देखोगे, अभी तक का जो हिस्ट्री है, जहां तक मैंने चेक किया तो 70% से ज़्यादा अभी तक गिरावट नॉन स्टॉप आपको देखने को नहीं मिला। इसके पहले वाली जो करेक्शन देखने को मिली थी वो 46% तक भी आपको करेक्शन यहाँ पे एनजी के ऊपर देखने को मिला था। इसके पहले वाला जो करेक्शन देखने को मिला था वहां पे फोकस करेंगे तो ऑलमोस्ट 43% के आसपास करेक्शन देखने को मिला था। उसके पहले वाला जो करेक्शन था वो ऑलमोस्ट 45% के करेक्शन था। और उसके पहले वाला भी एनालिसिस करेंगे, बड़े टाइम फ्रेम पे देखेंगे कि कितने दिन तक और कितना करेक्शन आपको एनजी के ऊपर देखने को मिला था। तो यहाँ पे भी देखोगे लगभग लगभग यहाँ पे पूरे साल भर में डाउन रहा था और लगभग लगभग 72% तक टॉप से गिरावट आपको देखने को मिला था एनजी के ऊपर। उसके हिसाब से देखा जाएगा तो अब यहाँ पे बाइंग अपॉर्चुनिटी बनती है। यहाँ से मैक्सिमम टू मैक्सिमम 10% के आसपास गिरावट मिलती है, तो अगेन वो कहाँ तक गिर सकता है। तो थोड़ा वीकली चार्ट लगा था, वीकली चार्ट के बेस के ऊपर आपको समझाने की कोशिश करूंगा मैक्सिमम टू मैक्सिमम गिरावट कितना हो सकता है, क्या इस लेवल से बाय करके चलना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, और आने वाले दिनों में कहाँ तक टारगेट देखने को मिल सकता है। तो अभी क्लोजिंग बेस से हम यहाँ पे कंपेयर करते हैं तो यहाँ से अगेन 10% की गिरावट मिलती है, तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम यहाँ पे 20% की करेक्शन और मिलती है तो 2.50 डॉलर तक आ सकता है। इससे ज़्यादा गिरावट आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो इसके हिसाब से देखा जाएगा तो प्रीवियस सपोर्ट की बात करेंगे तो 3.50 डॉलर तक आ रहा है। यहाँ से बहुत ही स्ट्रॉन्ग यहाँ पे सपोर्ट निकल के आ रहा था। ये पहले एक रेजिस्टेंस था, इसको रेजिस्टेंस को ब्रेक किया था, एक नया हाई लगा था, उसी रेजिस्टेंस का जो लेवल्स था वो सपोर्ट लेके मार्केट ने एक नया हाई बनाया, उस सपोर्ट को मार्केट ने ब्रेक कर चुका है। तो आने वाले दिनों में ये जो दायरा है ये ख़त्म हो चुका है। आने वाले दिनों में दो से लेकर तीन साल तक आपको यहाँ पे एनजी के ऊपर नया हाई लगते हुए नहीं मिलेगा। ये क्लियर कट हो चुका है, ये समझ लीजिए। किसी ने टॉप पे दस डॉलर के आसपास बाई किया होगा, किसी ने आठ डॉलर के आसपास बाई किया होगा। ये टारगेट आपको अभी आने वाले दिनों में दो से लेकर तीन साल तक आपको देखने को नहीं मिलेगा। अभी यहाँ पे बात करेंगे आने वाले दो तीन साल तक किसी का होल्डिंग प्लान है तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम अपसाइड का जो डॉलर का लेवल रहेगा वो छः डॉलर तक रहेगा, उससे ज़्यादा अपसाइड आपको लेवल देखने को नहीं मिलेगा। और डाउन साइड की बात करेंगे मैक्सिमम टू मैक्सिमम गिरावट बहुत ही स्ट्रांग सपोर्ट निकल के आ रहा है, वो निकल के आ रहा है 2.30 डॉलर के आसपास। तो इससे ज़्यादा गिरावट मुझे नहीं लग रहा है कि एनजी के ऊपर देखने को मिलता है, तो इससे भी ज़्यादा गिरावट मिलती है तो बिल्कुल आपको बाइंग करके चलना चाहिए। अभी यहाँ से बाई करते हो तो डिप के अंदर बाई करिए, स्मॉल स्मॉल क्वांटिटी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर लीजिए। अपसाइड के टारगेट आपको शॉर्ट टर्म में चार डॉलर तक बिल्कुल आपको देखने को मिलेगा। लेकिन ध्यान में रखिए जब भी गिरावट मिलती है तो सडनली ऐसी बाइंग आपको देखने को नहीं मिलेगा, काफ़ी दिन तक आपको वेट करना पड़ सकता है। आपका लॉन्ग टर्म का व्यू है, पाँच छः महीने तक का व्यू है, तभी आपको एनजी के ऊपर बाई करके चलना चाहिए। इस लेवल पे आपको आने वाले दिनों में जो चार डॉलर का अपसाइड का और नीचे का दो से लेकर तीन डॉलर के बीच में आने वाले दिनों में कम से कम छः से लेकर सात महीना ट्रेड करने वाला है। तो ध्यान रखिए जब भी आप बाय करते हो एनजी के ऊपर तो लंबा व्यू लेके ही चलना चाहिए, तब तक आपको टारगेट नहीं मिलेगी। शॉर्ट ड्यूरेशन पे यहाँ पे वीकनेस रहेगा, लेकिन अपसाइड की ही रैली को आपको प्रेफर करना चाहिए। यहाँ से आपको बाइंग की अपॉर्चुनिटी होना चाहिए। आने वाले दिनों में अगेन आप यहाँ पे अच्छे खासे टारगेट बाई साइड देखने को भी मिल सकते हैं। बात करेंगे एनजी का जो एमसीएक्स मार्केट है वहाँ पे एनालिसिस करेंगे तो लगभग लगभग यहाँ पे भी क्लोजिंग देखो तो 236 के आसपास क्लोजिंग हो चुका है। यहाँ पे यहाँ पे वीकली बात करेंगे तो इस वीक के अंदर आपको यहाँ पे 6% की गिरावट देखने को मिल रही है। आने वाले दिनों में यहाँ पे बिल्कुल सपोर्ट के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है, बिल्कुल यहाँ पे देख लीजिए प्रीवियस सपोर्ट था उसके आसपास ट्रेड कर रहा है, बड़ा वाला सपोर्ट निकल के आ रहा है। बिल्कुल अभी मार्केट जहाँ पे ट्रेड कर रहा है बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट निकल के आ रहा है। तो आने वाले दिनों में जो एनजी के ऊपर डॉलर में एनालिसिस किया, सेम एनालिसिस एनजी के एमसीएक्स मार्केट के ऊपर अप्लीकेबल है। यहाँ पे देखोगे तो 800 के आसपास एक हाई लगा था, वहां से अभी देखोगे तो 70% के आसपास करेक्शन कंप्लीट हो चुका है। अभी नॉनस्टॉप जो गिरावट देखने को मिल रही है वो 45% की नॉनस्टॉप गिरावट देखने को मिल रही है। 230 का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट निकल के आ रहा है वीकली कैंडल के बेस के ऊपर। बिल्कुल अभी सीएम पीरियड से बाय करके चल सकते हो। अगेन यहाँ से 20 से लेकर 30 रुपए की गिरावट मिलती है तो अगेन आप यहाँ पे बाई की पोजीशन बना सकते हो। अभी आपको यहाँ से सेल की पोजीशन बनाते हो तो आपको फंसने के चांसेस ज़्यादा हो सकते हैं। अभी बोलेंगे कि यहाँ से मार्केट तुरंत अप जाएगा, मैं यहाँ पे हज़ार बार बोल रहा हूँ कि मार्केट के अंदर अभी शार्प रिकवरी देखने को नहीं मिलेगा। आपको ये जोन बना है, ये काफ़ी दिन तक इसी रेंज के अंदर मार्केट ट्रेड करते हुए देखने को मिलेगा। तो यहाँ से आने वाले दिनों में जो अपसाइड का रेंज रहेगा वो शॉर्ट ड्यूरेशन में 400 का रहेगा। 400 के ऊपर आपको आने वाले दिनों में 6 महीने तक मार्केट अपसाइड जाते हुए नहीं मिलेगा। और डाउन साइड का रेंज मिलेगा वो निकल के आ रहा है 200 से लेके 190 के रेंज में। तो 190 का range one of the best buying level बनता है एनजी के ऊपर। लेकिन मार्केट के अंदर परफेक्ट लेवल किसी को नहीं पता, आपको भी नहीं और मुझे भी नहीं। इसलिए अभी अभी 70% से ज़्यादा करेक्शन हो चुका है, तो आपको एक डिप के अंदर अभी बाइंग कर सकते हो। अभी सीएमपी रेट से जो भी रेट मिलेगा नेक्स्ट Trading सेशन में 230 के आसपास, तो बिल्कुल फ्रेश बाई करके पोजीशन चलिए। नेक्स्ट बाइंग 200 के आसपास करना है। यहाँ पे शॉर्ट ड्यूरेशन पर टारगेट 350 तक के लिए पोजीशन आप होल्ड कर सकते हो। और जो ये एनालिसिस कर रहा हूँ, कम से कम आपको 3 से लेकर 4 महीने का व्यू है, तभी आपको इसके अंदर बाइंग करना चाहिए। इस लेवल पे कोई भी सेल की सलाह बिल्कुल नहीं है। अभी ऑलरेडी ओवर सोल्ड हो चुका है, कभी भी यहाँ से आपको बाइंग लेवल्स मिल सकता है। इसकी वजह से इस लेवल पे कोई भी फ्रेश की सलाह बिल्कुल नहीं है। ऑलरेडी सेल पे बैठे हो तो पोजीशन आपको एग्जिट कर लेना चाहिए। तो ये एनालिसिस रहेगा आने वाले दिनों में एनजी के ऊपर। जो भी एनालिसिस बताया, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एनालिसिस नहीं हूँ, जो एनालिसिस करूंगा वो 100% सही रहेगा। ये मेरा प्रेडिक्शन है, मैं गलत भी हो सकता हूँ। आप अपना खुद का एनालिसिस करिए, सेल्फ एनालिसिस करिए, तब अपनी पोजीशन बनाइए। फर्स्ट टाइम विजिट करो, कुछ लेवल चाहिए तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करिए। One of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड करता हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।